20 अक्टूबर को अमेरिका के 2 बंधक रिहा किए और 21 अक्टूबर को हजारों टन की राहत सामग्री Gaza के अंदर चली गई। क्या बंधकों की रिहाई और राहत सामग्री Gaza के अंदर भेजे जाने को लेकर कोई सीक्रेट डील हुई है? यह एक बहुत बड़ा सवाल है। आखिर Hamas के खूंखार आतंकवादी Israel से भी बड़ा दुश्मन अमेरिका को मानते हैं, फिर आखिर ये आतंकवादी इतनी जल्दी कैसे अमेरिका के 2 बंधकों को रिहा करने पर राजी हो गए? ये वो सवाल है जिसके जवाब से बड़ा कूटनीतिक गेम डिकोड होने वाला है। पिछले 15 दिनों से Israel पूरे Gaza पर ताबड़तोड़ बमबारी कर रहा है, ये जानते हुए भी कि Gaza के अंदर Israel के 200 से ज्यादा नागरिक कैदी हैं और उनकी जान को खतरा हो सकता है। कैदियों में बहुत सारे छोटे बच्चे भी हैं, ये जानकारी भी Israel को है। लेकिन इसके बाद भी Israel की ये नीति रही है कि वो कभी भी आतंकवादियों के सामने झुकता नहीं है और बंधक बनाने के बाद दुश्मन के द्वारा खेले जाने वाले माइंड गेम के दबाव में नहीं आता है। और बिल्कुल ठीक ऐसा ही इस बार भी हुआ। Israel के प्रधानमंत्री बेंयामिन नेतन्याहू ने 7 अक्टूबर को ही, यानी Hamas के अटैक के दिन ही यह ऐलान कर दिया था कि Israel अब युद्ध में है। उन्होंने कहा था कि we are in war. तब से आज तक कभी भी बेंयामिन नेतन्याहू ने बंधकों को लेकर अपनी कमजोरी नहीं दिखाई। ये जरूर कहा कि अमेरिका और Israel साथ मिलकर बंधकों की रिहाई की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका ने शायद बेंयामिन नेतन्याहू के सख्त रवैये के बावजूद Hamas के आतंकवादियों के साथ सीक्रेट डील के तहत अपने बंधकों को रिहा करवाने पर काम शुरू कर दिया है।
Hamas ये कह रहा है कि उसने अमेरिका के दो नागरिकों को मानवीय कारणों से छोड़ा है, लेकिन Hamas के आतंकियों से मानव जैसे व्यवहार की उम्मीद करना बेमानी हो गई। दरअसल Gaza में भूख के बिना Hamas के लड़ाके इतने परेशान हो गए कि उन्हें मजबूरी में दो बंधकों को छोड़ना पड़ा और आने वाले दिनों में भी इस तरह की उम्मीद Hamas की तरफ से की जा सकती है, क्योंकि Israel और दूसरे देशों का रुख बहुत कड़ा है Hamas के खिलाफ।
दरअसल लेबनान के एक अखबार ने हारनेट.com पर Hamas की योजना की असल खबर छपी है। लेबनान का यह अखबार लिखता है कि Hamas की तरफ से यह कहा गया कि उन्होंने दो अमेरिकी बंधकों को इसलिए रिहा किया है क्योंकि बाइडन की तरफ से यह आश्वासन दिलाया गया है कि राहत सामग्री के कुछ ट्रक gaza के अंदर आएंगे और रफा क्रॉसिंग को खोल दिया जाएगा। मतलब साफ है कि आतंकवादी सुरंगों के अंदर भूख से बिलबिला रहे हैं और इसीलिए सीक्रेट डील के जरिए एक तरफ gaza के अंदर राहत सामग्री को आने देना चाहते हैं और दूसरी तरफ अमेरिका के दो बंधकों को रिहा भी कर दिया गया है। ऐसा लगता है कि इस सीक्रेट डील में एक अहम किरदार कतर के अमीर भी हैं। याद कीजिए, अमेरिका के विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने कतर का दौरा किया था और कतर के अमीर से मुलाकात की थी। इस दौरान क्या बात हुई इसकी फुल डिटेल नहीं आई थी, लेकिन अब धीरे धीरे ये सारी परतें खोलने शुरू हो गई हैं। दरअसल अमेरिका के दो बंधकों की रिहाई के बाद कतर के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता की तरफ से यह बयान आया है कि आज रात अमेरिका के बंधकों की रिहाई सभी पक्षों के साथ कई दिनों तक लगातार बातचीत के बाद हुई है। प्रवक्ता का कहना है कि israel और Hamas के साथ कतर की बातचीत इस उम्मीद में जारी रहेगी कि वो सभी देशों के बंधकों को रिहा कर देंगे। यानी बात बिल्कुल साफ है कि एक आतंकी संगठन Hamas के बिचौलिए की तरह बातचीत कतर की सरकार कर रही थी। अब इस तरह Hamas इसलिए कतर के कूटनीतिज्ञों की पीठ ठोकेगा कि राहत सामग्री से भरे हुए ट्रक gaza के अंदर पहुंच गए हैं और जाहिर सी बात है कि gaza के अंदर जब ये ट्रक जाएंगे तो इन पर कब्जा आतंकियों का ही होगा, क्योंकि gaza पर जमीनी कब्जा आज भी Hamas के आतंकियों का ही है और यह कोई नई बात भी नहीं है।
पश्चिम की मीडिया रिपोर्ट्स में पहले भी ये कहा गया था कि israel पहले से दावा करता रहा है कि gaza में जो राहत सामग्री भेजी जा रही है उसके आतंकियों के पास पहुंचने की बहुत उम्मीद है। israel पहले भी ये कह चुका है कि जो ईंधन gaza भेजा गया था उसे Hamas के आतंकियों ने चुरा लिया और इसीलिए Hamas के पास ईंधन का स्टॉक बन गया।
पिछले एक हफ्ते से लगातार israel पर यह दबाव बनाया जा रहा था कि वो रफा क्रॉसिंग को खोल दे और राहत सामग्रियों को gaza के अंदर जाने दे, लेकिन israel इसके लिए तैयार नहीं था और उसने दो बार रफा क्रॉसिंग पर एयर स्ट्राइक भी की थी। यही नहीं, इजिप्ट के राष्ट्रपति अल सीसी भी बयान दे चुके थे कि अगर gaza के अंदर राहत सामग्री नहीं जा पा रही है तो इसकी एक और वजह israel की जिद है। israel के अंदर उन परिवारों में पहले से काफी गुस्सा था जिनके सदस्यों को gaza के अंदर Hamas ने किडनैप किया हुआ है। इन पीड़ित परिवारों ने पिछले हफ्ते एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा था कि gaza के अंदर राहत सामग्री तब तक नहीं जानी चाहिए जब तक कि israel के सभी 200 से ज्यादा बंधकों को रिहा नहीं कर दिया जाए। इस मांग पर नेतन्याहू की तरफ से कोई बयान नहीं आया था, क्योंकि शायद अमेरिका और कुछ साथी देशों का दबाव israel पर था कि रफा क्रॉसिंग को खोला जाए।
पूरी उम्मीद है कि जब अमेरिका के विदेश मंत्री टोनी ब्लिंकन ने कतर के अमीर से बात की होगी तब अमेरिका की तरफ से भरोसा दिलाया गया होगा कि अगर Hamas बंधकों को रिहा करता है तो Israel राफा बॉर्डर को खोलने के लिए राजी हो जाएगा।
यानी अगर देखा जाए तो इस पूरी डील में राजनीतिक नुकसान बेंयामिन नेतन्याहू को हुआ है। Israel को रफा क्रॉसिंग खोलने से रणनीतिक नुकसान भी हुआ है। इसकी चर्चा हम आगे करेंगे, लेकिन पहले नेतन्याहू के अंदरूनी राजनीति पर बात करनी जरूरी है। Israel के अंदर एक सर्वे हुआ है और इस सर्वे का दावा है कि Israel के 21% लोग gaza में हमला करने के विरोध में हैं, लेकिन 65% लोग Hamas पर हमले का समर्थन कर रहे हैं। gaza में 51% लोग नहीं चाहते कि हिजबुल्लाह के साथ जंग हो और 49% लोग चाहते हैं कि हिजबुल्लाह के साथ भी जंग हो जाए। लेकिन सबसे बड़ी मुश्किल नेतन्याहू के लिए यह हुई है कि इस सर्वे के मुताबिक अगर आज Israel में चुनाव हो जाए तो नेतन्याहू की पार्टी को करीब 20 सीटों का नुकसान होगा। अब जाहिर सी बात है कि बंधकों को रिहा किए बिना ही इतनी भारी मात्रा में gaza के अंदर राहत सामग्री भेजे जाने से नेतन्याहू की लोकप्रियता Israel के अंदर और गिरने वाली है। लेकिन नेतन्याहू इसलिए मजबूर हैं कि वो कई फ्रंट पर जंग लड़ रहे हैं और अमेरिका का साथ और अमेरिका के हथियार उन्हें किसी भी कीमत पर चाहिए।
युद्ध रणनीति के हिसाब से भी अगर आप सोचेंगे तो ये पता चलेगा कि Hamas के साथ लड़ाई Israel की लंबे वक्त तक gaza में चल सकती है और gaza में लड़ाई लड़ने के लिए Hamas को भी लंबे वक्त तक रसद चाहिए, यानी खाना चाहिए।
शायद इसीलिए जो राहत सामग्री रफा से gaza के अंदर गई है उस पर कब्जा करने की पूरी कोशिश आतंकियों के द्वारा की जाने वाली है। जब आप इन सारे पॉइंट्स को जोड़ेंगे तो आपको बहुत आसानी से यह बात समझ में आ जाएगी कि तमाम देश अपने बंधकों को छुड़ाने के लिए नेतन्याहू के साथ डिप्लोमेसी कर रहे हैं। अगर आज अमेरिका डेमोक्रेट्स की जगह रिपब्लिकन की सरकार होती और ट्रंप या कोई रिपब्लिकन राष्ट्रपति होता तो शायद वो Hamas और ईरान के खिलाफ ज्यादा सख्त होता, लेकिन नेतन्याहू की किस्मत उनका साथ नहीं दे रही है। डेमोक्रेट्स को अमेरिका में रिपब्लिकन के मुकाबले उदारपंथी माना जाता है। देखिए कैसे बाइडन ने पहले बेहद चालाकी से Hamas से डील के तहत अमेरिका के दो नागरिकों को रिहा करवाया और फिर अमेरिका के अंदर राजनीतिक लाभ लेने के लिए दोनों बंधकों से मुलाकात भी की है और स्वागत भी किया है। ये दोनों अमेरिकी बंधक 7 अक्टूबर को Israel के किबुत्ज़ में थे, जहां पर आतंकियों ने सबसे ज्यादा हिंसा की थी। यहीं पर नतालिया अपनी दादी का बर्थडे सेलिब्रेट करने गई थी, लेकिन आतंकियों के कब्जे में चली गई। नेतन्याहू को तो काफी तगड़ा झटका लग गया है, क्योंकि 15 दिनों से जो आतंकी सुरंगों के अंदर भूख से बिलबिला रहे थे, उनके पास अब राहत सामग्री पर कब्जे का विकल्प मौजूद है। लेकिन बंधकों के परिवार में खुशी है, खास तौर पर नतालिया के भाई अपनी बहन की रिहाई से उत्साह में है।
Complete shock today when we found out about Natalie and Judith. The media actually found out before we did, and so we were completely taken by surprise, and it was this overwhelming mixture of happiness and sadness and guilt that there are still people that need to be rescued.
Britain और फ्रांस के नागरिक भी Hamas की कैद में हैं। जाहिर सी बात है कि जिस तरह Gaza में मारे जा रहे आम लोगों का एक दर्द है, ठीक उसी तरह से Gaza के अंदर Hamas में मौजूद छोटे बच्चों के माता पिता का भी दर्द बहुत बड़ा है और रिहाई के इस मौके पर यह दर्द छलक आया।
I've been waiting for this moment for a long time, for 2 weeks. I haven't been sleeping for 2 weeks. Tonight I'm going to sleep good. I spoke with my daughter earlier today. She sounds very good. She looks very good. She was very happy. And she's waiting to come home. Her mother has a little scratch on her hand, but she told me it's nothing. She's okay. I spoke earlier with President Biden. I thank him for his concern, for his helping with the release of them.
कुल मिलाकर Israel और Hamas के इस जंग में एक ग्रेट गेम चल रहा है जिसका खामियाजा नेतन्याहू को भुगतना पड़ रहा है। नेतन्याहू जैसा सख्त जान जिसने अपने भाई को जंग में खोया है, वो कभी भी इतनी आसानी से रफा क्रॉसिंग खोलने का फैसला नहीं ले सकता था। लेकिन शायद अमेरिका का दबाव उनकी स्ट्रेटजी पर ज्यादा भारी पड़ा है।